Hello Friends फ्रेंड्स आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आपके computer और लैपटॉप के अंदर एक की होता है जिसका नाम है F3 की। इसका क्या यूज़ होता है, इसका प्रॉपर तरीके से हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम वेस्ट करें। फ्रेंड्स मान लीजिए अगर आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं क्रोम यूज़ कर रहा हूँ, मैं क्रोम यूज़ करते करते फ्रेंड्स आप कोई चीज़ सर्च करते हैं या कोई आर्टिकल रीड करते हैं या कोई न्यूज़ रीड करते हैं सर्च करके, फ्रेंड्स ऐसे में अगर आपको कोई वर्ड सर्च करना पड़ जाता है, जैसे मैं अभी ओपन करता हूँ मैं आज तक, जैसे मैंने ओपन कर ली आज तक की साइट। जैसे फ्रेंड्स आप आज तक रीड कर रहे हैं, आज तक के अंदर कोई न्यूज़ रीड कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स ऐसे में होएगा क्या कि अगर आप जैसे मैं कर देता हूँ कोई भी न्यूज़ ओपन कर देता हूँ, जैसे फ्रेंड्स आप ये आर्टिकल रीड कर रहे हैं कोई भी, ऐसे में फ्रेंड्स अगर आपको कोई वर्ड सर्च करना पड़ता है तो फ्रेंड्स आप करेंगे क्या, सबसे पहले आप सिंपली ड्रैग करेंगे इसको, नीचे सर्च करेंगे तब जाके उसको ढूंढेंगे। फ्रेंड्स इससे अच्छा हमारे पास एक तरीका होता है जिसका नाम है F3 की। अगर आप फ्रेंड्स आप computer के अंदर F3 की प्रेस करेंगे, अगर आप लैपटॉप का यूज़ करते हैं तब आप Function की के साथ F3 की का यूज़ करेंगे, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन के अंदर कोई भी वर्ड राइट करेंगे जो आपको सर्च करना है, वो आपको यहाँ पर हाईलाइट करके दिखा देगा कि ये वर्ड यहाँ पर है पड़ा। जैसे फ्रेंड्स मैं सर्च करता हूँ, जैसे मैंने वर्ड सर्च कर दिया न्यूज़, और यहाँ पर न्यूज़ इस पूरे पेज में किधर होएगा तो फ्रेंड्स वो हाईलाइट कर देगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एक वर्ड है अपना न्यूज़ का, मैं नीचे करता हूँ ये रहा न्यूज़। फ्रेंड्स जैसे हाईलाइट हो गया ये वाला न्यूज़ मेरा। फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे कोई भी वर्ड का फाइंड करने के काम आता है। मान लीजिए फ्रेंड्स अगर आप नोटपैड के अंदर बहुत सारे ना वर्ड्स लिखे हुए हैं, जैसे नोटपैड के अंदर, जैसे मैं ओपन कर देता हूँ ये वाली फाइल, मैंने ये वाली फाइल ओपन कर दी फ्रेंड्स। इस, इस फाइल के अंदर फ्रेंड्स मेरे को अब ये सर्च करना है कि कीपैड कहाँ पर लिखा हुआ है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर कीपैड लिखा हुआ है, यहाँ पर कीपैड लिखा हुआ है। अब मैं अपने computer के अंदर अब मैं अपने computer के अंदर F3 की प्रेस करूंगा। अगर आप लैपटॉप का यूज़ करते हैं तब आप Function की के साथ F3 की प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बॉक्स ओपन हो गया, जहाँ पर आप अगर सर्च करेंगे जो, जैसे मैं कीपैड सर्च करना चाहता हूँ, कीपैड के बाद फाइंड नेक्स्ट पर प्रेस कर दूंगा। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने कीपैड जैसे लिखा, अब यहाँ ये मेरे को दिखा रहा है कि कीपैड कहाँ पर है पड़ा। फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं अपने F3 की का। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल वीडियोस मैं आपके लिए डेली लाता रहता हूँ। Thanks.